थानेसर विधानसभा सीट पर इस वक्त हम लोग मौजूद हैं और यहाँ से फिलहाल जो विधायक हैं वो सुभाष सुधा जी हैं और इसी के साथ वो अब दूसरी बार भारतीय जनता पार्टी की तरफ से चुनावी मैदान में भी हैं। उनको टक्कर देने के लिए कांग्रेस से अशोक अरोड़ा जी मैदान में हैं। और क्या कुछ माहौल है, क्योंकि अभी अब यहाँ से निकलते हुए जा रहे थे, इसी बीच हम लोगों ने यहाँ पर देखा कि चाय पर चर्चा चल रही है, तो हमने सोचा क्यों ना यहाँ पर भी चुनावी माहौल जानने की कोशिश कर ली जाए। जानने की कोशिश करेंगे कि थानेसर विधानसभा सीट में किस तरीके का माहौल है, क्या लोगों की मांगे हैं, क्या इनके मुद्दे हैं। सर, सबसे पहले शुरुआत आपसे ही करेंगे, क्या नाम है आपका?
ऋषभ वत्स, एडवोकेट ऋषभ वत्स।
एडवोकेट हैं आप, तो कब से आप यहाँ पे थानेसर विधानसभा में?
हम यहीं के हैं, मतलब यहीं पैदा हुए और शुरू से ही राजनीति यहाँ की देखी है, जो चली देखी है।
शुरुआत से राजनीति यहाँ की देखी है, तो क्या कुछ रहा है राजनीति में?
समय समय पे अपने अपने बदलाव हुए, नई नई पार्टियां भी आई हैं। यहाँ पे हमने इनेलो का राज भी देखा है, कांग्रेस का भी देखा है और अब बीजेपी का भी देखा है दस साल से।
तो फिलहाल क्या माहौल नजर आ रहा है?
देखिए, अगर मैं मौजूदा चुनाव, इस बार ना एक अलग सा चुनाव है। लोग तो ना तो यहाँ एंटी इनकम्बेंसी है ना प्रो है। देखिए, जो जिस दल में, हम तो किसी दल में नहीं है, लेकिन उसके बाद उसको वही अच्छा लगता है। आप यहाँ पे पहली बार देखोगे कि यहाँ इनेलो बसपा का गठबंधन लड़ रहा है, और वो कितनी वोट लेगा कोई एक्सपर्ट नहीं बता सकता। भाई बसपा और इनेलो का गठबंधन किसको डंट पड़ेगा, आप पार्टी फुल फ्लैट लड़ेगी, वो किसको डंट मारेगी ये नहीं कोई बता सकता। और जजपा जो है वो चंद्रशेखर आजाद की पार्टी के साथ है, वो भी डंट मारेगी, ठीक है। और कुछ यहाँ पर यह है कि दस दस साल से बीजेपी का राज है, नो डाउट किसी भी गवर्नमेंट का जब राज होता है उसकी एंटी इनकम्बेंसी थोड़ी बहुत बनती है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि पिछले दस साल में जो नौकरियां दी हैं उसके बारे में एक जो जनसाधारण है कि गरीब घर के लोगों की भी बहुत नौकरी लगी है, बिना सिफारिश के लगी, बिना पैसे के लगी, उसका भी इम्पैक्ट है। लेकिन 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी के कारण ये भी कह सकते हो कि, कि भाई मुकाबला सीधे तौर पे कांग्रेस के साथ ही होगा। अब वो कितनी सीट पे होगा, आमने सामने की टक्कर और कितने पे ट्रायंगुलर बनता है वो समय बताएगा। और मुझे लगता है कि जो जहाँ ट्रायंगुलर फाइट है वहाँ पर बीजेपी को बेनिफिट ज़्यादा है, और जहाँ आमने सामने की फाइट है वहाँ पर हो सकता है कांग्रेस का अपर हैंड रहे। लेकिन ये इस बार का जो चुनाव है ये बहुत जगह पे मतलब पांच कैंडिडेट तो आप मान के चलो, एक जजपा ने उतारा है, एक इनेलो ने उतारा है, एक आप पार्टी उतार रही है और एक कांग्रेस का, एक बीजेपी का है, और कुछ आज़ाद भी इस बार बहुत ज़्यादा कूदे हैं। तो यहाँ पर इलेक्शन इतना आसान नहीं है किसी भी पार्टी के लिए। वो अलग बात है कि जो जिस पार्टी के होंगे वो उस पार्टी का प्रचार ज़्यादा करेंगे।
आपने कहा आजाद भी कुछ ज्यादा यहाँ पर कूदे हैं, आजाद से मतलब निर्दलीय प्रत्याशी, तो इस बार अगर देखा जाए तो निर्दलीय प्रत्याशी जो हैं काफी मैदान में हैं और कई बार होता है इन्हीं से सरकारें भी बन जाती हैं। लेकिन अभी कांटे की टक्कर कहीं पर भी अगर बात की जा रही है तो वो सिर्फ बीजेपी और कांग्रेस के बीच में ही मानी जा रही है, ऐसा क्यों?
देखिए, पता क्या है, अभी कांटे की टक्कर, अभी इलेक्शन स्टार्ट हुआ है, अभी इलेक्शन की देखो पाँच तारीख को वोटें डलनी है और कहते हैं ना लास्ट का एक हफ्ता ज़्यादा क्लियर करेगा पिक्चर कि किसका जोर है। आज ये कहना कि उसका जोर है या उसका जोर है, क्योंकि आप kurukshetra कॉन्स्टिट्यूएंसी में दो लाख सोलह हजार वोट है, आप ये मान के चलो कि अगर एक लाख साठ सत्तर हजार वोट पोल होती है तब भी आप ये डिसाइड नहीं कर सकते, क्योंकि दोनों पार्टियों के साथ घूमने वालों की संख्या तीन हजार होगी, चार हजार होगी, पांच होगी। दो लाख ग्यारह हजार वोट का तो ये नहीं पता कि वो साइलेंट है, वो जाएगी कहाँ। ठीक है, प्रचार हर दल अपना करता है, लेकिन ये समय बताएगा कि ये जो बड़ा हिस्सा वोटों का किधर जा रहा है।
आप भी यहीं से हैं?
जी, मैं kurukshetra से ही हूँ।
तो क्या कुछ माहौल देखा जा रहा है? और अभी अगर बात की जाए तो भारतीय जनता पार्टी से सुभाष सुधा जी विधायक भी हैं और प्रत्याशी भी हैं इस बार दोबारा से। काम पिछले अब तक विधायक वो रहे हैं, क्या कुछ काम उन्होंने किया है, क्या कुछ उनकी अपेक्षाएं, उनसे आपकी अपेक्षाएं हैं?
मेरा तो ये मानना है कि बीजेपी के जो ये विधायक थे सुभाष सुधा जी, उन्होंने कुछ भी काम नहीं किया है यहाँ थाने स्तर के लिए। लोगों को रोज़गार देना चाहिए था और महंगाई बहुत बड़ा मुद्दा है हरियाणा में। और मैं कह रहा हूँ कि आज कांग्रेस का घोषणा पत्र आया है, उस घोषणा पत्र के हिसाब से दो हज़ार रुपये हर महिला को पेंशन मिलेगी और छः हज़ार रुपये वृद्धावस्था पेंशन में दी, दी, दी जाएगी और साथ ही साथ सौ गज के प्लॉट दिए जाएंगे और फसलों पे एमएसपी दिया जाएगा और ओल्ड पेंशन स्कीम लागू की।
पूरा घोषणा पत्र आपको याद हो चुका है, आज ही आया है।
जी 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 मैम,
पूरा विश्वास है घोषणा पत्र?
बिल्कुल बिल्कुल पूरा विश्वास है मैम, ये चीज़ें लागू होंगी।
ठीक है ताऊ जी, इन्होंने घोषणा पत्र बता दिया है कांग्रेस का। कांग्रेस का घोषणा पत्र आज ही आया है, उसमें कई तरह के वादे किए गए हैं और उसमें वादे ये किए गए हैं कि दो लाख तो सरकारी पक्की भर्तियां दी जाएंगी और एमएसपी की पक्की गारंटी वो ले रहे हैं। आज हम लोगों ने सीएम सैनी साहब का भी एक इंटरव्यू किया था और उनसे इस पे जानने की कोशिश की थी कि कांग्रेस के घोषणा पत्र को वो किस तरीके से देखते हैं। उन्होंने इसको कहा था कि ये सिर्फ घोषणाएं हैं जिनके धरातल पर कोई वजूद नहीं है जिनका। क्या आप भी ऐसा मानते हैं?
मैं ऐसा है मैडम, क्योंकि इनकी बातों में कोई दम नहीं है, क्योंकि इन्हें कहा बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ, हुआ क्या कि बेटियां वहां पर उनका शोषण हुआ और कितने दिन तक परेशान आंदोलन किया, सरकार ने कोई रहम नहीं आया। यही साथ में संदीप सिंह था, उसने ऐसा किया तो सरकार को दया नहीं, मंत्री पद तक भी उनको नहीं हटागा। दूसरा एक हरियाणा का जवान जिसने रक्षा की है देश की और कुर्बानियां दी हैं, अग्निवीर जो योजना दी है हरियाणा का, का जो के जवान यहाँ बिल्कुल खपा है। तीसरी बात, यहाँ जो बेरोजगारी है, बेरोजगारी इतनी बढ़ गई कि डीसी रेंट पर लगा लिए, दूसरे लगा लिए, दो महीने में हटा दिए, तीन महीने में हटा दिए, अब ठोसा करते हो हम उनको जो रेगुलर करेंगे, किस पॉलिसी के तहत रेगुलर कर देंगे? ये ये झूठी स्थान है, झूठी पोल है। इसी प्रकार किसान आंदोलन हुआ, सात सौ किसानों की कीमती जाने गई, तो इनको कोई दया नहीं आई किसानों पर। इस के हरियाणा जो है, हरियाणा की जनता इनसे बिल्कुल क्षुब्ध है। मैं एक हल्के की बात नहीं करता हूँ कि हरियाणा में निश्चित रूप से जो कि कांग्रेस की सरकार बन रही है और भारी बहुमत से बन रही है, तो मुकाबले कई जगह टक्कर के भी हैं और सिर्फ दो ही पार्टियां मुकाबला है, बीजेपी और कांग्रेस। लेकिन कांग्रेस हरियाणा की जनता ने मन बना लिया है कि हमने हरियाणा के अंदर कांग्रेस की सरकार बनानी है।
तो पूरी तरह से अब मन बन चुका है कि एक बार फिर से दोबारा से कांग्रेस की वापसी करवानी है, ये आपका मानना है?
बिल्कुल कांग्रेस की वापसी हो चुकी है और जो जो इलेक्शन आगे बढ़ेगा उस कांग्रेस की तरफ अपने आप, क्योंकि मैं एक कमजोरी बताता हूँ कांग्रेस की, कोई संगठन ही यहाँ न ब्लॉक का न जिले का, लेकिन जनता का मन बना हुआ है, जनता इलेक्शन लड़ रही है, कोई संगठन नहीं या कैंडिडेट भी इस बारे में होगा तेरे कारण है, जनता मन बना चुकी भाई हमने तो इस सरकार को उखाड़ना है।
तो पक्का मन अब जनता का बन चुका है। आपसे भी जानना चाहेंगे अंकल जी कि देखिए घोषणा पत्र कांग्रेस का आ चुका है, भारतीय जनता पार्टी का घोषणा पत्र अभी आना बाकी है जो कि कल आ जाएगा सामने। अगर भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस के घोषणा पत्र से ज्यादा घोषणाएं कर देती है, उसमें कुछ ज्यादा बड़ी बातें कह देती है, तो क्या उन पर विश्वास करेंगे या कांग्रेस के घोषणा पत्र पर ज्यादा विश्वास है?
की घोषणाओं पे मोदी तक की घोषणाएं जो है फेल हुई। उन्होंने जिस जिस प्रकार से घोषणाएं की थी वो पूरी हुई और भाजपा पे इस टाइम विश्वास दिया जनता का, जनता उनको हटाना चाहती है इस सरकार में। कांग्रेस में इसका जो है ना, कांग्रेस का ज़्यादा वो।
सुभाष सुधा जी को आ, पिछली बार यहाँ से मौका दिया गया, क्या वो जनता की उम्मीदों पर खरा नहीं उतरे?
जनता की उम्मीदों पे खरा नहीं उतरे और लोग इसी बात से ज़्यादा परेशान कि उन्होंने जो है ना उसका
क्या काम थे जो यहाँ पर नहीं करवाए गए?
यहाँ पे यहाँ पे जो जो घोषणा है उन्होंने ये ब्रह्म सरोवर है आपका, इसमें उसने ये कहा था रनिंग वाटर करेंगे,
हम्म, हम्म।
दस साल हो गए रनिंग ऐसी खड़ा और कहते हैं सत्रह करोड़ पानी चला दी।
अच्छा, हम लोग अभी फिलहाल जो हैं ब्रह्म सरोवर के सामने हैं और उसके बिल्कुल सामने ये चौपाल सजी हुई है। सबसे खास बात आपको अभी आ, बताएंगे कि क्या कुछ ब्रह्म सरोवर की खासियत है, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन जिस तरीके से आपने यहाँ पर सरोवर का मुद्दा छेड़ा, क्या कुछ इसमें डेवलप, डेवलपमेंट हुआ है? क्योंकि अगर बात की जाए तो दूर दराज से विदेशों से भी लोग यहाँ पर आते हैं। जब गीता जयंती होती है तब खासकर यहाँ पर लोगों की खासी भीड़ देखी जाती है, कई कार्यक्रमों का आयोजन होता है, वीवीआईपी भी यहाँ पर आते हैं। तो क्या कुछ बदलाव देखा, क्योंकि आप तो यहाँ पर सालों से हैं तो अपने सामने देखा होगा, कुछ बदलाव भी देखे होंगे, तस्वीरें भी बदलती नजर आई होंगी।
ये जो कुछ ढांचा बड़ा हुआ है ना, ये गुलजारी लाल नंदा जी के टाइम का बना हुआ और इसके डेवलपमेंट अब दस साल में बिल्कुल नहीं हुई। फर्श आप, आपने देखे होंगे टूट टूटे पड़े हैं इसके और इसमें काफ़ी जो है ना छतें भी खराब हुई पड़ी है, ऊपर का रास्ता सारा ख़त्म है, कोई जाता नहीं ऊपर। तो इनको मरम्मत दी है, प्रबंधन दिया है इनका बिल्कुल भी
प्रबंधन नहीं है यहाँ पे। क्या कुछ काम ऐसे हैं जो होने बाकी हैं और यहाँ पर?
यहाँ पे इसका तो बहुत स्कोप है, कुछ भी यहाँ पे डेवलपमेंट किया जा सकता है, पर कोई प्लानिंग नहीं है इसके लिए।
और ये जो है ना विश्व स्तर का तीर्थ है।
अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कई सारी ऐसी सौगातें हैं जो किसानों को दी हैं, तो क्या उससे अभी किसान संतुष्ट नहीं हुए हैं?
किसानों को जो मोदी के द्वारा जो ये आप बता रहे हैं, ये सिर्फ एक प्रॉपर जुमलेबाजी है। पहले किसानों की जो फसल सीधे मंडी में जाती थी, अब तो उन्होंने इतने पोर्टल बना दिए कि किसान अपनी फसल कटवाता है, पोर्टल आएगा, अपनी फसल लेके आएगा, क्या पता पोर्टल में सर्वर डाउन हो गया तो फसल अपना उसके बाहर खड़ी रहेगी मंडी के बाहर। और ये हर प्रकार से किसान को, व्यापारी को, मजदूर को मारने वाली सरकार है। और हरियाणा में इन्हीं चीज़ों से परेशानी होके अनाउंस जो इलेक्शन कमीशन ने जो चुनाव की शुरुआत की थी, उस दिन हरियाणा प्रदेश के अंदर बीजेपी के खिलाफ कांग्रेस की हवा थी। अब वो लहर बन चुकी है और पाँच तारीख को वो सुनामी के रूप में दिखाई देगी और आठ तारीख को जो परिणाम आएंगे, हो सकता है कि अब की बार कांग्रेस सत्तर पार भी हो सकती है।
तो आप कह रहे हैं कि अब की बार कांग्रेस सत्तर पार भी हो सकती है। लोकसभा में जो परिणाम सामने आए वो पाँच पाँच के थे, इक्वल वहां पर परिणाम देखे गए। उसके बाद कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को कड़ी मशक्कत करने की जरूरत है। तो वहीं अगर माना जाए तो हुड्डा साहब इतने ज्यादा कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं कि आम आदमी पार्टी के साथ भी गठबंधन करने से उन्होंने साफ तौर पर इनकार कर दिया था। ये फैसला क्या सही था?
बिल्कुल सही था,
कांग्रेस अकेले ही रणभूमि में इस बार फतेह हासिल करेगी?
बिल्कुल करेगी। कांग्रेस का यहाँ से एक लंबे समय से वजूद रहा है। ये तो एक चांस की बात थी कि बीजेपी के लोगों ने मोदी पे विश्वास, मोदी जी पे विश्वास करके दस साल का शासन बीजेपी को दिया। बाकी बीजेपी का यहाँ कोई धरातल नहीं है, कांग्रेस का यहाँ पर धरातल है। आप
आपने कहा बीजेपी का धरातल नहीं है, लेकिन फिलहाल जो मौजूदा विधायक हैं सुभाष सुधा, वो तो भारतीय जनता पार्टी से ही हैं, यहीं की जनता ने उन्हें जिता के विधायक बनाया है।
देखिए, यहाँ जो विधायक बनाया गया था वो मोदी जी के विश्वास जनता ने किया था और मोदी जी को वोट दिया था। विधायक को यहाँ कोई नहीं जानता। यहाँ जो वोट पड़े थे वो मोदी जी के नाम पे पड़े थे। विजय की, की यहाँ
लेकिन विधायक को जब वोट दिए जाते हैं तो वो स्थानीय मुद्दों पर दिए जाते हैं, और आप कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जी के चेहरे को देखते हुए वोट दिए गए थे,
बिल्कुल लोगों ने दो चीजें देखी थी, प्रधानमंत्री जी का चेहरा और कमल का फूल।
तो अब अब क्या हुआ?
देखिए, मोदी जी जिन बातों को लेकर सत्ता में आए थे और स्टेट्स के जो मुद्दे रहे हैं, किसानों के, रोजगार के मुद्दे, प्रोग्रेस के मुद्दे, वहाँ बिल्कुल सरकार टोटली फेल रही है और अब लोग सरकार को बदलना चाहते हैं। अब सरकार को बदलने के बाद जो उनके पास सामने बेहतर ऑप्शन है वो कांग्रेस है, लोग कांग्रेस को वोट देंगे।
कांग्रेस को आप बेहतर ऑप्शन बता रहे हैं, किस तरीके से कांग्रेस बेहतर ऑप्शन है? क्योंकि निर्दलीय भी मैदान में है, बात करें JJP भी मैदान में है, आम आदमी पार्टी भी मैदान में है, आईएनएलडी भी मैदान में है गठबंधन के साथ, तो कांग्रेस ही क्यों?
देखिए, आप आम आम आदमी पार्टी, आईएनएलडी, JJP, इनके बारे में मेरे से बेहतर जानते हैं कि उनकी आज हरियाणा में क्या दशा है। वो ठीक है कि JJP पिछले इलेक्शन में एक जोड़ तोड़ से कुछ एमएलए ले गए थे, आज़ाद लोगों को जो अपनी हैसियत आज़ाद जीतने के रखते थे उनको टिकट दिए थे, इस बार तो JJP को वो लोग भी नहीं मिले। रही बात इनेलो की, इनेलो का तो अपना पूरा कैडर और पूरा सिस्टम ही हरियाणा में खत्म हो चुका है। हरियाणा में दो ही पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम सर्वाइव कर रही हैं, या तो कांग्रेस या फिर मोदी जी, बीजेपी यहाँ नहीं है।
कांग्रेस और बीजेपी के बीच में सीधी कांटे की टक्कर आप बता रहे हैं कि यही दोनों पार्टियां जो सरवाइव कर रही हैं।
हाँ, नहीं, मैं कांग्रेस और बीजेपी के बीच में नहीं बता रहा, मैं कांग्रेस और मोदी जी के बीच में बता रहा हूँ। बीजेपी नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर सिर्फ मोदी जी हैं, मोदी जी का नाम चल रहा है। जिस दिन मोदी जी रिटायरमेंट ले,
तो केंद्र में मोदी जी और यहाँ पर कांग्रेस,
कांग्रेस दो पार्टी, हाँ, जिस दिन मोदी जी रिटायरमेंट लेंगे बीजेपी यहाँ से अपने आप रिटायर।
केंद्र में मोदी जी से आप संतुष्ट हैं?
नहीं,
अभी आपने कहा कि मोदी जी और यहाँ पे कांग्रेस।
देखिए मोदी जी ने जो मुद्दे दिए थे, जो प्रदेशों को उन्होंने जो मुद्दे दिए थे, वो अपनी बात लोगों को कहने में कामयाब रहे थे, लेकिन उनको संतुष्ट नहीं कर पाए। वो बात आके धर्म पे, पाकिस्तान पे और फिर हिंदू मुस्लिम पे आके सिमट जाती है। एक लोगों की भावनाओं को एक समय तक भड़काया जा सकता है, उसके बाद तो लोग रोजगार की बात करते हैं, प्रोग्रेस की बात करते हैं, रो, रोजगार और प्रोग्रेस धरातल पे नहीं है।
ठीक है, आपने अभी कहा कि कांग्रेस जो है इस बार कांग्रेस को मौका दिया जाए। कांग्रेस का घोषणा पत्र आज आ चुका है, सात प्रमुख वादे उसमें किए गए हैं। सरकारी नौकरी अक्सर ही मुद्दा रहा है हरियाणा में, पक्की भर्तियों को लेकर अक्सर ये मुद्दा रहा है। एमएसपी का मुद्दा जो है वो जोरों शोरों से लगातार कई सालों से चलता आ रहा है यहाँ पर। उसके अलावा महिलाओं को दो हजार रुपये देने की बात कही है, पाँच सौ रुपये में सिलेंडर देने की बात कही है, तीन सौ रुपये यूनिट जो है वो फ्री देने की बात की है, पच्चीस लाख रुपए जो है पच्चीस लाख रुपए तक का इलाज देने की बात कही है। ये इतनी बड़ी बड़ी जो घोषणाएं हैं, क्या ये धरातल पर कांग्रेस ला पाएगी अगर जीतती है तो? क्या इसमें आपका विश्वास है?
बिल्कुल मेरा विश्वास है इसमें। कांग्रेस ने यहाँ लंबे टाइम तक जो शासन किया है और जिसने सरकार ने यहाँ हरियाणा में साधन खड़े किए हैं, तो सर, सरकार के पास इतने साधन है कि वो इन सभी घोषणाओं को बड़ी आसानी से पूरा कर सकती है। तो इसमें मुझे कोई शक नहीं है कि ये सब होगा और बड़ी आसानी से होगा।
अगर कांग्रेस पर इतना भरोसा है कि दोबारा से कांग्रेस पर विश्वास जताया जाए और वो ये चुनावी वादे जो आज किए हैं इनको पूरा कर देंगे, तो कांग्रेस जब सत्ता में थी तो उसको सत्ता से हटाया ही क्यों गया? हरियाणा की जनता ने हटाया ही क्यों?
देखिए, जब कोई पार्टी सत्ता में लंबे समय तक रहती है, एक हर पार्टी को लोग नए आदमी को मौका देना चाहते हैं, उससे देखना चाहते हैं कि हमारे लिए क्या कर सकता है। लोग थोड़े से एक धार्मिक भावना देश में थी और धर्म के नाम पे मेरे ख्याल में लोगों ने प्रोग्रेस, सत्ता के नाम, प्रोग्रेस के नाम पे सत्ता नहीं बदली थी, अपनी जरूरतों के नाम पे, एक धर्म के नाम पे सत्ता बदली थी। और अब वो लोग उनका जो धर्म का जो काम उन्होंने देखना था वो देख लिया, उनका धर्म से अब मन भर चुका है, लोगों को रोजगार चाहिए, प्रोग्रेस चाहिए, दूसरी चीजें चाहिए। अब लोग उस तरफ घूम रहे हैं, मुड़ रहे हैं उसकी तरफ।
क्या कुछ फिलहाल मुद्दे हैं थानेसर विधानसभा सीट पर जो पूरे नहीं हुए, जिनका पूरा होना जरूरी है?
ऐसा ना, कर्मचारियों का मुद्दा बड़ा तकड़ा है। एक ओपीएस का है, पुरानी ओल्ड पेंशन, ओल्ड पेंशन जरूर मिलनी चाहिए कर्मचारी को। एक जो है एमएलए को तीन तीन बार वो बनते हैं और तीन तीन बार उनको पेंशन मिलती है, वो क्यों, वो क्यों ले रहे हैं फिर? एक कर्मचारी पैंतीस साल सर्विस करता है, उसको पेंशन है नहीं, या क्या ओल्ड पेंशन उसको मिलनी चाहिए?
ओल्ड पेंशन का मुद्दा सबसे है बढ़िया है। कर्मचारियों को जब भी, भी जो है वो देते किस क्या देते दो परसेंट एक परसेंट डी बढ़ाते, डीए बढ़ता ज़्यादा और लेकिन देते है नहीं। ये ना ये कई मुद्दे हैं हमारे इनके सारे जो है।
ओल्ड पेंशन एक मुद्दा हो गया, और स्थानीय मुद्दे की अगर बात करें तो उसके अलावा स्थानीय मुद्दे क्या हैं?
स्थानीय मुद्दे तो ये है कि जो है स्थानीय मुद्दे तो प्रोग्रेस है, ये विकास है, विकास है थाने सरकार जो है।
थानेसर में अभी बीजेपी से विधायक हैं, कितना काम उन्होंने कराया है?
चलो ये तो बस है हमारा तो जो मुद्दा था बता दिया आपको सही, ओपीएस का बस।
ओपीएस का आपका मुद्दा है।
बिल्कुल।
स्थानीय मुद्दों की अगर बात कर लें तो क्या कुछ मुद्दे हैं थानेसर विधानसभा सीट से?
देखिए, वैसे अगर आप ना यहाँ पर ये देखो कि विकास की बात करूँ तो विकास पिछले दस साल में बहुत ज़्यादा हुआ है। आप एलिवेटेड ट्रैक देखो, आप यहाँ से क्रॉस करोगे ना तो पांच फाटक के ऊपर एलिवेटेड ट्रैक बना है, ठीक है। सौ बेड का नया हॉस्पिटल बना है, ठीक है। हमारे यहाँ पे आयुर्वेदिक यूनिवर्सिटी बनी है, नर्सिंग कॉलेज बने हैं, तो विकास हुआ है जिसको विकास कहते हैं, सामुदायिक केंद्र बने हैं। तो अन्य कोई ऐसा नहीं है, यहाँ कॉलेज भी है, यूनिवर्सिटी भी है, यहाँ पर चिकित्सा की भी अच्छी सुविधाएं हैं, यहाँ पर शिक्षा की भी अच्छी सुविधाएं हैं। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि kurukshetra की वर्तमान की समस्या क्या है, तो वो कुछ हद तक एंक्रोचमेंट की तो है कि एंक्रोचमेंट आपको सड़कों पे देखने को मिलेगी कि दुकानदार बाहर रेडियाँ लगवा देते हैं, इवन then हम लोग यहाँ पे कुर्सियाँ लगा के जो ये बैठी हैं ये सब एंक्रोच्ड है, ठीक है, ये समस्या तो यहाँ है। लेकिन अगर आप बात विकास की करते हो तो यहाँ पर पिछले दस साल में एक, एक मतलब जिसको आप कहो कि जो दिखता है विकास वो दिखता है। एलिवेटेड ट्रैक बहुत बड़ा काम है, वो अंदर जो है मतलब आप ये मानिए कि पांच फाटक के ऊपर से अब ट्रेन की वजह से जो घंटों जाम लगते थे वो आने वाले टाइम में एक महीने या दो महीने बाद जब ये चल जाएगी तो वो बन के खड़ा है, वहां पर सिर्फ ट्रायल होना है अब ट्रेन का, तो वो, वो बहुत बड़ा काम है। अस्पताल का काम बहुत बड़ा था, तो यूनिवर्सिटी आयुर्वेदिक बनी वो भी बड़ा था। तो आए अगर कोई आदमी इसको विकास नहीं मानता वो उनकी अपनी व्यक्तिगत सोच हो सकती है, लेकिन मुझे लगता है कि इस kurukshetra की जो वर्तमान में अगर चाहे वो कोई भी सरकार आए, एक हल्की फुल्की जो भी समस्या है वो एनक्रोचमेंट की है। अदरवाइज आप किसी से ये पूछो कि क्या विकास करोगे, ये भी तो बताओ ना कि और ये विकास की आवश्यकता है।
kurukshetra में आज हम सुबह से और यहाँ पर लोगों से बात करने की हमने कोशिश की थी और यहाँ पर सरोवर पर ही स्थानीय लोग जो हैं वो कई सारे मौजूद थे। हम उनसे जानना चाह रहे थे चुनावी माहौल और यहाँ के स्थानीय मुद्दों पर बात करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कोई भी इंसान बात करने के लिए तैयार नजर नहीं आया। सब चुनाव से कतराते नजर आए कि हमें कोई दिलचस्पी नहीं है, चुनाव को लेकर हम कुछ नहीं कहेंगे। जबकि इससे पहले पानीपत सोनीपत जहां से भी हम आए वहां पर लोगों ने दिल खोल के अपने विचार सामने रखे। यहाँ पर ऐसा क्यों?
स्थानीय उनकी अपनी सोच होगी, ऐसी कोई स्थानीय मुद्दे हैं। अभी एक बाईपास निकलना था वो नहीं निकला है। अभी एक यहीं बस स्टैंड बनना था यहीं इसी के पास, वो भी नहीं बनवाया गया है। घोषणा घोषणा करते हैं कई साल से, जगह भी खाली पड़ी है। और भी ऐसे कई मुद्दे हैं, क्योंकि इसको कहते हैं कि विश्व स्तर का पर्यटन स्थल बनाएंगे, लेकिन उसके लिए किया कुछ नहीं किया गया है। अब काशी में इतना पैसा खर्च कर दिया, दूसरी जगह इतना पैसा खर्च कर दिया, लेकिन यहाँ जहाँ विश्व स्तर का पर्यटन स्थल है वहाँ वो काम नहीं किया गया। तो झूठी घोषणाएं हैं, तो लोगों को इस चीज़ का दुख है, दुख भी है।
कांग्रेस से अशोक अरोड़ा जी मैदान में हैं, किस तरह से विश्वास उन पर आप रखते हैं?
नहीं, अशोक अरोड़ा जी पहले भी रहे हैं और उन्होंने विश्वसनीय कार्य किए हैं, कि नेक इंसान है, ऐसी बात नहीं। अशोक अरोड़ा जी निश्चित रूप से कामयाब है।
और अभी जो सुभाष सुधा जी विधायक हैं मौजूदा, क्या उन्होंने कुछ धरातल पर काम नहीं किए?
धरातल पर उन्होंने किया, मैं बताता हूँ जो किया कि उन्होंने पाँच साल तक जिनकी कॉलोनियाँ थी, पाँच साल तक रजिस्ट्री ऑफ बैन और अपनी कॉलोनी काटनी शुरू कर दी और अब इलेक्शन के टाइम वो खोल ली गई, उसके बाद फिर बंद कर देंगे। तो गरीब आदमी का इतना शोषण किया गया है कि वो अपनी मकान भी बना सके। वो उन्होंने प्रॉपर्टी डीलर का ज़्यादा काम किया है, पैसा बनाने पर, अपना घर भरने पर ज़्यादा काम किया है उन्होंने।
आपके लिए कौन से स्थानीय मुद्दे प्रमुख हैं जिस पर काम होना चाहिए? कोई भी सरकार अगर बनती है यहाँ पर तो उसके बाद ऐसे मुद्दे जिन पर प्रमुखता से ध्यान दिया जाए।
एक तो बाईपास की बहुत ज़रूरत है kurukshetra के अंदर। बाईपास बनाने की इन्होंने घोषणा भी कर रखी है, पर वर्क नहीं होया उस पर। और ब्रह्म सरोवर के सुधार के लिए बड़ी भारी आवश्यकता है, क्योंकि यहाँ लाखों की तादाद में लोग आते हैं। और एक यहाँ से जो है ना डिमांड है लोगों की, रेलवे लाइन बनाई जाए kurukshetra से यमुनानगर, ताकि kurukshetra जब सरस्वती, जमुना और गंगा तीनों का मेल हो सके, क्योंकि ये एक ऐसी सरस्वती तीर्थ है ये यहाँ पे। तो गंगा, यमुना, सरस्वती तीनों का जोड़ा जाए इनको आपस में, यात्री एक जगह से चले तो तीनों जगह पे जाए।
तो kurukshetra का रन है ये और थानेसर विधानसभा सीट से हम लोगों ने चुनावी माहौल जानने की कोशिश करी और स्थानीय लोगों के मन को टटोलने की कोशिश करी। खासी नाराजगी जो है मौजूदा विधायक को लेकर यहाँ पर नजर आई है। कई सारे ऐसे काम हैं जो होने बाकी हैं और ये धर्मस्थली है जिस तरीके से जानते हैं, सरोवर यहाँ पर है बिल्कुल सामने मेरे पीछे, और उस पर कई सारे ऐसे कार्य हैं जो होने अभी बाकी हैं, वो भी स्थानीय लोगों की मांग है, क्योंकि यहाँ पर दूर दराज से विदेशों से भी टूरिस्ट आते हैं और धार्मिक स्थान होने के नाते भीड़ अक्सर देखी जाती है। इसको लेकर भी कई काम ऐसे होने बाकी हैं जो यहाँ के लोगों की प्रमुख मांग है। इसके अलावा भी कई स्थानीय मुद्दे यहाँ पर रखे गए हैं जिस पर सरकार को ध्यान देने की जरूरत है और मिला-जुला असर जो है वो देखा गया है। फिलहाल चुनावी नतीजे बताएंगे कि जो अभी हमने मन टटोला है वो वाकई में वही रहेगा या फिर नतीजे कुछ और सामने आएंगे।